कि यात हो गई आपको 8 नवंबर की वो रात मित्रों आज रात से कर खाने लगू मध्यमुद्योग बंद हो गए लेकिन मोधीजी की सहत पर कोई फरक नहीं पड़ा वो अलग बात है कि 7 साल से नोट बंदी का नाम नहीं लेते हैं फिर अंत में कहा गया कि नकली नोट जो है व नोट ले जाया जाए तब भी मास्टर स्टोक एकदम से ऐसे लगता है कि 8 नवंबर 2016 का वो जो भूत है वो दुबारा से खौफ खिलाने आ गया है फिर से नोट बंदी की बात होने लगी है दो हजार रुपए का जो नोट है अब वो सर्कूलेशन में नहीं रहेगा और तो आप जाकर उसको एक्सचेंज कर सकते हैं लेकिन एक बात याद रखिएगा एक बार में मात्र 20,000 रुपए के ही 2000 नोट जमा किये जाएंगे अथवा बदले जाएंगे एकदम से हड़कम सा मच गया है क्योंकि यात हो गई आपको 8 नवंबर की वो रात मित्रों आज रा रंकों के पास वापस आ गया 16,000 करोड रुपए मात्रा आर्भी आए के पास नहीं आए लेकिन चौकाले वाली बात यह कि नई करेंसी चापने में 21,000 करोड रुपए खर्चा हो गए और एटीम रीकैलिबरेशन अलग से करना पड़ा तो इससे मिला क्या आपको समझाती इससे क्या मिला इससे मिला हमारा जीडिपी ग्रोथ रेथ आधा हो गया 8.2 से 4.1 हो गया 35 लाक नौकरिया तो तुरंत नश्ट हो गई कल कार खाने लगूम अध्यमुद्योग बंद हो गया लेकिन मोदी जी की सहत पर कोई फरक नहीं पड़ा वो अलग बात है कि 7 साल से नो अच था नुवंबर 2016 में अब 37 लाक करोड़ है डबल से भी जागा फिर कहा गया टेरर फंडिंग बंद हो जाएगी अभी रजोरी और पुंच में हमारे 55 जावाज शहीद हुए और मोदी जी एक शब नहीं बोलते है वो अलग बात है लेकिन टेरर फंडिंग बेढ़क चल करनाटा रहे हैं तो अब मुझे सिर्फ ये पूछना है कि जो कुछ मीडिया के साथ ही कवर फाइरिंग देने के लिए कह रहे हैं कि मोदी जी और सारी पार्टी को डिरेक्शन में चलना चाहिए एक क्लीनिंग हो जाएगी करनाटा की हार के बाद ही क्लीनिंग याद आई प बंदू आज न चिप धूनना इसको मास्टर स्टोक बताना नोट आये तब भी मास्टर स्टोक नोट ले जाया जाये तब भी मास्टर स्टोक न Nimay R desen तो नहीं हो सेकत और थोड़ा सा अपनी वह विश मुसलेत्य पा क्विएल रखिएगा वैसे तो बेज काई लेकिन कोशि झाल झाल